Hi everyone, welcome again on Unacademy platform. आ जाइए सर, वॉइस वगैरह आ रही है? आ, तो नेक्स्ट जो है आज हम बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, साथियों, नमस्ते सर। जय मीणा, रतन लाल, रतन भाई and Ayushi and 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 Namisha and Rajkumar and Gopal. चलिए आ जाइए, आ जाओ सर जी, सर आगे आगे आगे। तो यहाँ पे आज जो है मिनरल्स के अंदर यानी कि खनिज में नेक्स्ट जो मैं बात करने वाला हूँ वो करने वाला हूँ आपकी कोल की, ठीक, कोयले की। तो कोयला देखना शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आप जो ये क्लास ले रहे हैं वो ले रहे हैं Unacademy पर, और Unacademy पर आपको खूब सारी क्लासेस मिलती हैं। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं किसी भी एग्ज़ाम की तो आप यहाँ पे फ्री Special Classes जो हैं वो देख सकते हैं। कल यानी कि शनिवार को और परसों यानी कि रविवार को यहाँ पे हमारा स्पेशल क्लास फेस्टिवल चल रहा है, तो वहाँ पे भी आप क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, आपको Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से। उसके बाद में आप जैसे ही लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद में आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। यहाँ पे RPSC स्टेट पीसीएस में जाएंगे और कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे RPSC, और RPSC सेलेक्ट करने के बाद में आपसे रेफरेंस कोड मांगेगा, तो आप रेफरेंस कोड यूज़ कर सकते हैं TTLIVE। तो ये रेफरेंस कोड जो है, इस कोड से आप जितनी भी Special Classes हैं वो सारी की सारी फ्री में देख सकते हैं। उसके अलावा अगर आप प्लस Subscription लेते हैं बारह महीने का तो आपको दो महीने का Subscription फ्री दिया जाएगा, और अगर आप लेते हैं दो साल का तो आपको तीन महीने का Subscription जो है वो फ्री दिया जाएगा। फतेह टेस्ट सीरीज यहाँ पे चल रही है और आप ये एवरी संडे शाम को चार बजे देखने को मिलती है। फर्स्ट रैंक पे आते हैं तो हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप आपको तीन महीने और इससे ऊपर के प्लस Subscription के लिए। आ, दूसरे से तीसरी रैंक पे आते हैं तो फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप और पच्चीस परसेंट अगर आप चौथी से पच्चीसवीं रैंक पे आते हैं तो पच्चीस परसेंट स्कॉलरशिप। आप इस टेस्ट के अंदर डेढ़ सौ मल्टीपल क्वेश्चन देखेंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों में होंगे, मैक्सिमम मार्क्स 200 मार्क्स, ड्यूरेशन जो है 120 मिनट और नेगेटिव मार्किंग जो है वो 0.33% के साथ में आपको देखने को मिलेगी। ओके, तो ये बात हुई थी आपकी Unacademy की। अब बात करते हैं आपके कोल की। तो देखो कोल जो है ना कभी भी देखने हैं, संसाधन कभी भी देखने हैं दोस्त आपको, तो आपको एक निश्चित क्षेत्र का पता होना चाहिए। आप वो निश्चित क्षेत्र जानते हैं तो आप नो सर जी सर thank you okay. हृदय की तल की गहराइयों से प्रिय गुरुदेव का हार्दिक अभिनंदन सर, हृदय के तल की गहराइयों से आपका अभिनंदन स्वीकार करा गया है। आगे चलते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं देखना क्या शुरू कर रहा हूं कि भारत के अंदर कोयला कहां मिलेगा। तो देखो कोयला सबसे पहले तो है क्या यार, आपका कोयला देखने को मिलता है मेरे को एक तरीके का आपका रिसोर्स है, एक संसाधन है, और कैसा होगा, जैविक, ठीक है, फॉसिल्स होंगे यार इस कोयले के अंदर। जैविक संसाधन कैसे, जैसे आपको लोहा अयस्क मिल रहा था या आपको मैग्नीज मिल रहा था या आपको तांबा मिल रहा था। और एक चीज का ध्यान, अगर आप RAS की तैयारी कर रहे हैं, SI की तैयारी कर रहे हैं, तो लॉयस का और मैग्नीज ही देखना है सर। आपके मिनरल्स जो है उसने क्लासिफाइड करे हुए हैं, उसने सिलेबस में साफ लिखा हुआ है, ऐसा नहीं सारे के सारे रट्टे मार रहे हो आप। आप बॉक्साइट भी देख रहे हो इंडिया के अंदर, कॉपर भी देख रहे हो, नहीं पूछेगा, जो सिलेबस में है वो ही आपको देखना है rpsc के अंदर, ठीक है। तो कोल मैं बोल सकता हूं एक जैविक आपका हो सकता है। जैविक कैसे, देखो एक पीरियड था अपनी अर्थ पे, इस काल को कहा गया कार्बनिफेरस, ठीक। या फिर मैं इस काल को बोल सकता हूं कि सर एक काल ये था आपका कार्बनिफेरस पीरियड, और इस पीरियड के अंदर क्या हुआ था, अपने अर्थ का जब निर्माण हुआ था, धरातल का जब निर्माण हुआ था, तो बहुत सारे पेड़ पौधे और जीव जंतु देखने को मिलते हैं। पर अर्थ का जो धरातल देखने को मिलता है, ये धरातल कैसा था अभी आपका दलदलीय क्षेत्र था। और इस पीरियड में कुछ डिपॉजिटिंग होती है, यानी कि ये पेड़ पौधे और वनस्पति है ना, ये नीचे दब जाते हैं, एकदम से टूट के सब नीचे चले जाते हैं। और नीचे चले जाते हैं तो ये धीरे धीरे क्या है आपका टाइम के साथ साथ, जैसे कोई चीज जमीन में दब गई है तो एक तो अर्थ का टेम्परेचर नीचे जाने के बाद में बढ़ने वाला तापमान, और दूसरा अर्थ का प्रेशर, दबाव, उसकी वजह से इनके स्ट्रक्चर में, इनके स्वरूप में परिवर्तन आ गया और ये बन गए कि आपका कोल, ठीक। तो अगर पूछा जाए कि कोयला जो है वो किस क्रम की चट्टान में, अगर मैं वैश्विक परिप्रेक्ष्य की बात करता हूं तो मैं बोलता हूं कार्बनिफेरस पीरियड की। अगर मुझसे पूछे भारत के अंदर किस क्रम में मिलता है तो मैं बोलूंगा कि सर भारत के अंदर गोंडवाना क्रम जो है इसके अंदर कोयला देखने को मिलेगा। सर क्या गोंडवाना में ही मिलेगा? नहीं सर, केवल गोंडवाना में तो नहीं मिलने वाला है। मैं बोलूंगा सर्वाधिक कोयला गोंडवाना में मिलेगा, ठीक। ये कई बार लोग यहां पे बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं आपके, सर रतन भाई की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करो, क्लास के बाद में करेंगे मनोज भाई, रतन भाई की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। नाराज हो क्या? अरे मेरे भगवान, मैं कहां नाराज होऊंगा यार, कैसी बातें कर रहे हो यार। नाराज हो के मतलब मैं क्या, मतलब मेरे को यही काम है क्या यार, हैं मैं नाराज हो जाऊं कि रामायण की वो समझ लिया क्या आपने यार, कौन थी रामायण में थी ना वो दशरथ से नाराज होके बैठी थी, मतलब जो रामायण की मतलब पत कथा का पत कथा का कथा का जो प्रारंभ जो होता है वो वहीं से होता है। तो कोई रानी वानी तो हूं नहीं मैं यार कि मैं रूठ जाऊंगा, है ठीक है, ऐसा ना समझो यार, कोई ऐसा नहीं है मैंने कोई वचन ले रखे हैं दे रखे हैं कि नहीं यार तुम मानोगे नहीं तो मैं रूठ जाऊंगा ये हो जाऊंगा, ऐसा नहीं है कुछ भी सर, हैं आ जाओ। तो देखो अगर पूछा जाए कि पहला मैंने क्वेश्चन क्या बताया था कल कि भारत के अंदर मेटलिक मिनरल जो है वो कहां मिलते हैं, धात्विक खनिज कहां मिलते हैं। आपने कहा मेरे को सर धात्विक खनिज जो है वो दो टाइप की रॉक में मिलेंगे, एक तो मिलेंगे धारवाड़ के अंदर और धारवाड़ के बाद में दूसरा जो देखने को मिलता है वो कुड़प्पा के अंदर। अगर देखो दोनों की ही बात आ जाए कि सर्वाधिक धात्विक खनिज किसमें मिलेंगे तो मैं बोलता हूं सर धातु धारवाड़ के अंदर मिलते हैं। उसी तरीके से मुझसे पूछ लिया जाता है कोयले के लिए कि सर कोयला जो है ये किसमें देखने को मिलता है, तो मैं बोलूंगा कि सर कोयला जो है ये भारत में दो प्रकार की चट्टान में देखने को मिलता है। एक तो कौन सी देखने को मिलेगी आपको, गोंडवाना क्रम की चट्टानें, और दूसरी कौन सी देखने को मिलेंगी आपकी, कौन सी, मैं बोल सकता हूं तृतीयक पीरियड या टर्शरी पीरियड की जो रॉक्स हैं इसके अंदर। पर अब बात यह होती है कि कोयला सर्वाधिक किसमें मिलता है, तो जो जितना भी कोयला अपने को मिल रहा है ना, उसका 98% जो है वो गोंडवाना क्रम में मिलता है, और जितना कोयला जो मिल रहा है उसका केवल 2% जो है वो टर्शरी पीरियड में मिलता है। तो मैं ये बोल सकता हूं भारत में आपका कोयले खनिज के लिए सबसे महत्वपूर्ण चट्टानें कौन सी हैं, मैं बोलूंगा गोंडवाना क्रम की चट्टानें सबसे महत्वपूर्ण हैं। गोंडवाना क्रम की चट्टानों में सर्वाधिक कोयला देखने को मिलता है। क्या इसके अतिरिक्त भी मिलता है? हाँ सर मिलता है, तृतीयक क्रम की चट्टानों में मिलता है आपका। अब कोयले के प्रकार कौन कौन से होंगे आपका, तो सबसे पहले आपका वही लोहेस के चार प्रकार, तो शुद्धता यानी कि कार्बन की मात्रा के आधार पे इसके भी चार प्रकार बांट दिए गए हैं। ठीक है, कौन सा है आपका, मैं देखता हूं एंथ्रेसाइट, सबसे पहले देखने को मिलेगा कौन सा आपका, एंथ्रेसाइट। ठीक, एंथ्रेसाइट। फिर उसके बाद में दूसरा कौन सा देखने को मिलेगा आपको, बिटुमिन्स। फिर उसके बाद में तीसरा कौन सा देखने को मिलेगा आपको, लिग्नाइट। और चौथा कौन सा देखने को मिलेगा आपको, पीट। ठीक, anthracite, lignite, anthracite, bitumens, lignite और पीट, ये इनके कार्बन की मात्रा के आधार पे, यानी कि सबसे अच्छा जो है वो एंथ्रेसाइट है। फिर उसके बाद में कौन सा देखने को मिलता है, बिटुमिन्स देखने को मिलता है, फिर आपका लिग्नाइट और फिर पीट देखने को मिलता है। तो यहाँ पे कई बार ये क्वेश्चन, मतलब इसके क्रम जो है ना ये याद रखना, कई बार पहले पूछे जाते थे, हो सकता है अब भी आपसे पूछ ले कि आप इनके क्रम बताओ। तो इनके क्रम याद रखने का एक ही तरीका है आपका कि भैया साइड में बिट्टू को लेके पीटा, ठीक, तो साइड के अंदर एंथ्रेसाइट, बिट्टू से बिटुमिन्स, लेके आपका लिग्नाइट और पीटा से पीट, ये चार इनके नाम है, क्रम से याद रखने हैं, ऐसे नहीं कि उल्टे सीधे याद रख लो। अब बात आती है एंथ्रेसाइट क्या भारत में मिलता है? सर नहीं मिलता। एंथ्रेसाइट भारत में एक ही जगह मिलेगा, कहां पे? जे एंड के के अंदर, और कहीं नहीं मिलेगा एंथ्रेसाइट भारत के अंदर, मिलता ही नहीं है ये। भारत में सबसे ज्यादा कौन सा मिलता है? बिटुमिन्स। बिटुमिन्स मैक्सिमम प्रोडक्शन करेगा इंडिया, भारत में सर्वाधिक उत्पादन करेगा बिटुमिन्स का। और ये एंथ्रेसाइट और बिटुमिन्स दोनों है ना, ये गोंडवाना क्रम की चट्टानों में मिलते हैं। बात कर ले किसकी, तृतीयक पीरियड की, तो तृतीयक पीरियड में मिलता है कौन सा? लिग्नाइट। तृतीयक पीरियड में मिलता है आपको लिग्नाइट प्रकार का कोयला, घटिया किस्म का कोयला होता है लिग्नाइट और पीट आपका। कार्बन की मात्रा कम होगी, मतलब इसको जलाओगे ताप कम देगा, धुआं ज्यादा देगा, रुलाएगा ज्यादा आपको, ठीक है, राख भी ज्यादा बनेगी इसकी, आपका एनर्जी कम है इसके अंदर, और उसके अलावा दुखी है वो ज्यादा करता है। तो ध्यान रखना कि एंथ्रेसाइट जो है इंडिया के अंदर ज्यादा प्रोडक्शन नहीं है, सबसे ज्यादा बिटुमिन्स का है, और लिग्नाइट और पीट देखने को मिलते हैं, तो ये आपको टर्शरी पीरियड में मिलते हैं। अगर पूछ ले rajasthan सर्वाधिक उत्पादन किस कोयले का करता है, तो सदैव मेरे दोस्त rajasthan के लिए आप लगाएंगे लिग्नाइट। और rajasthan के अंदर पश्चिमी rajasthan के लिए मैंने हमेशा बताया है कि जो टेथिस सागर देखने को मिलता है, पश्चिमी rajasthan जो देखने को मिलता है, यहाँ पे पेट्रोलियम और जो कोयला मिल रहा है ये आपको टर्शरी पीरियड की चट्टानों में मिल रहा है। और rajasthan के अंदर जो कोयला सबसे ज्यादा उत्पादित होता है वो लिग्नाइट का होता है। पर यह भी मत लगा देना कि आप भारत में सर्वाधिक लिग्नाइट का उत्पादन rajasthan करता है, नहीं यार, लिग्नाइट का सबसे ज्यादा उत्पादन करेगा आपका कौन सा? तमिलनाडु। ठीक, rajasthan जो है ये अगर कोयले की बात करोगे तो rajasthan में आपका टर्शरी पीरियड के अंदर लिग्नाइट कोयले का सर्वाधिक उत्पादन करा जाता है। भारत में सर्वाधिक उत्पादन किसका करा जाता है? बिटुमिन्स का करा जाता है। भारत और rajasthan के परिप्रेक्ष्य का याद रहेगा, rajasthan में मत लगा देना कभी भी। ओके, अब यहां से थोड़ा सा हम आगे निकलते हैं। अब आगे देखना शुरू करा मैंने तो मेरे को और कोल के अंदर क्या क्या दिखाई दे रहा है सर। अब यहां पे कुछ आपकी नदी घाटी भी देखने को मिलती है कोयले की, कि कहां कहां पे देखने को मिलेगा। ये रीजन देखते हैं एक बार, अपन क्षेत्र देखते हैं भारत के अंदर। तो क्षेत्रों की अगर बात करी जाए, आपको याद रखना है कौन सा, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड और वेस्ट बंगाल, ठीक। उसके अलावा आपको ध्यान रखना है कौन सा, एक याद रखना पड़ेगा आपको तमिलनाडु, एक याद रखना पड़ेगा आपको तेलंगाना और एक याद रखना पड़ेगा आपको मध्य प्रदेश। अब कोयले के क्षेत्र दो तरीके से याद करे जाते हैं। एक तरीका तो होता है नदी घाटी के अनुसार कि कौन सी रिवर वैली में है और एक कौन-कौन से राज्य के अंदर पाया जा रहा है और कौन-कौन से माइनिंग पॉइंट हैं आपके, ठीक। तो सबसे पहले हम देखना शुरू करते हैं भारत में सर्वाधिक कोयले का उत्पादन कहां होगा या सर्वाधिक कोयला उत्पादक क्षेत्र कौन-कौन से हैं। एक क्वेश्चन यहां से बनता है और ये जो डाटा है ये बिल्कुल नए हैं, ताजे हैं, इससे मतलब लेटेस्ट नहीं है कुछ भी डाटा आपका कोल का। तो भारत में सर्वाधिक कोयले का अगर उत्पादन, तो ध्यान रखना प्रेजेंट टाइम में सबसे ज्यादा जो उत्पादन कर रहा है वो छत्तीसगढ़ कर रहा है। सबसे ज्यादा उत्पादन कौन करेगा? छत्तीसगढ़। पहले कभी झारखंड हुआ करता था पर अब नहीं है। दूसरे नंबर पे जो कर रहा है वो उड़ीसा कर रहा है और तीसरे नंबर पे जो कर रहा है वो झारखंड कर रहा है। तो सर्वाधिक उत्पादक राज्य छत्तीसगढ़ ध्यान रखना है। अगर बात आ जाए कोयले के भंडार की, तो सबसे ज्यादा झारखंड के अंदर देखने को मिलेंगे। यहाँ पे रिजर्व कोयला सबसे ज्यादा है, बट ये प्रोडक्शन नहीं कर रहा है, उत्पादन नहीं कर रहा है। झारखंड के बाद उड़ीसा, देन थर्ड नंबर पे महाराष्ट्र। लिग्नाइट कोयले की बात आ जाए तो आपको ध्यान रखना है तमिलनाडु का जो नवेली है ये सर्वाधिक उत्पादन करता है लिग्नाइट का। उसके बाद में गुजरात, देन तीसरा नंबर है rajasthan का लिग्नाइट कोल प्रोडक्शन के अंदर। और बात करी जाए लिग्नाइट के रिजर्व कहां पे है सबसे ज्यादा, तो ध्यान रखना तमिलनाडु में, और तमिलनाडु के बाद rajasthan में सबसे ज्यादा भंडार देखने को मिलेंगे। ओके, अगर ये याद नहीं हो रहा है तो सर आप मैप बना सकते हो, मैप के थ्रू रख सकते हो कि भाई भारत में सबसे ज्यादा कोयला देखने को मिल गया छत्तीसगढ़, नंबर दो पे उड़ीसा, नंबर तीन पे आपका झारखंड। ठीक है, रिजर्व की बात कर ले तो बोल देना नंबर एक पे झारखंड आ जाएगा, नंबर दो पे उड़ीसा रहेगा और नंबर तीन पे महाराष्ट्र आ जाएगा। लिग्नाइट में ध्यान रखना सबसे ज्यादा उत्पादन तमिलनाडु और सबसे ज्यादा भंडार भी तमिलनाडु। rajasthan उत्पादन में तीसरे नंबर पे और भंडार में दूसरे नंबर पे लिग्नाइट कोयले के अंदर। ओके, अब इसके अंदर साइट देखना शुरू करते हैं सबसे पहले कि भारत के अंदर कौन कौन से क्षेत्र कोयले का उत्पादन कर रहे हैं या भारत में सबसे पहले कोयले का उत्पादन कहाँ हो रहा है। तो कुछ बेसिक चीजें देखते हैं। कोयला आपको पहला याद ये रखना है कि एक परंपरागत स्रोत है, मतलब मैं बोल सकता हूं पहले से यूज कर रहे हैं, आपका न्यू सोर्स एनर्जी सोर्स नहीं है। अनवीकरणीय, नवीकरणीय नहीं होगा ये, अनवीकरणीय, इसको आप रिन्यूएबल नहीं कर सकते, दोबारा नहीं बना सकते हो, सीमित संसाधन होते हैं। हाइड्रोकार्बन होता है, ध्यान रखना ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि कोयला और पेट्रोल क्या होते हैं, तो ये हाइड्रोकार्बन होते हैं, ऑक्सीजन की उपस्थिति के अंदर जलते हैं ये। पेट्रोल का भी काम यही है, उसमें भी आपको हाइड्रोकार्बन देखने को मिलेगा, उसी वजह से इनके अंदर एनर्जी आती है। ठीक, भारत में सबसे ज्यादा कोयला कौन से क्रम की चट्टानों में? गोंडवाना में, कितना आपका 98% का। अब बात आती है यूजेस की, यूज किसके अंदर करते हैं, ध्यान रखना चाहे भारत हो चाहे विश्व हो, कोयले का सबसे ज्यादा जो यूज करा गया है वो करा गया है किसके अंदर आपका थर्मल पावर प्लांट के अंदर, ताप विद्युत ऊर्जा संयंत्र के अंदर। विश्व में या भारत में सबसे ज्यादा कोयले का उपयोग करा जाता है बिजली बनाने के अंदर। और दूसरे नंबर पे जो आएगा वो आएगा आपका उद्योग के अंदर। ये क्वेश्चन जो है आपका, अ, नेट, एनटीए नेट के अंदर पूछा गया था कि विश्व में सबसे ज्यादा कोयले का उपयोग किसमें करा जाता है, कोयले के, अ, का उपयोग विद्युत निर्माण में, और दूसरे नंबर पे आपका उद्योग में। ये क्रम पूछा हुआ है। सर rajasthan में कहां पे है कोयला? सर rajasthan के अंदर आपका बीकानेर के अंदर देखने को मिल जाएगा यार, बीकानेर में देखने को मिल जाएगा आपको, पश्चिमी rajasthan के अंदर है। सर ने पहले पढ़ाया वही याद है, थोड़ा भूल गए हैं। ओके नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखना शुरू करते हैं। गुरुजी आप रीट की फिजिकल ज्योग्राफी कब से लाओगे? बाबर जी 15 तारीख से ले आएंगे भाई साहब, हैं सर? हम्म, 15 तारीख से ले आएंगे, ठीक। 15 तारीख से रीट के क्वेश्चन भी ले आऊंगा और ये भी ले आऊंगा। Okay okay Megha good evening. Okay Bhanwar ji आगे चलते हैं। नेक्स्ट इसके अंदर ध्यान क्या रखना है आपका, देखो भारत के अंदर सबसे पहले जो कोयला दिखा था, ये कोयला दिखा था आपका रानीगंज। रानीगंज आप बोल सकते हो कहां पे, वेस्ट बंगाल के अंदर। अ, ब्रिटिशर्स ने यहाँ पे प्रोडक्शन करना शुरू करा था, बट लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन नहीं हुआ था, ये बहुत बड़े स्तर पे प्रोडक्शन नहीं हुआ था ये। और रानीगंज वाला जो है 1774 आप देखते हो, गूगल करते हो या कहीं कहीं आप देखते हो, अलग अलग इसके ईयर देखने को मिलते हैं, कहीं 1772, कहीं 71, कहीं 74, कहीं कुछ। इसका बिल्कुल एक, अ, अ, इंडियन ज्योग्राफी की बुक आती है डॉक्टर खुल्लर, या इंडियन ज्योग्राफी की बुक आती है आपकी, अ, देखने को मिलेगी आपका एक डॉक्टर खुल्लर के अलावा कौन सी अपनी यार, हम्म, काफी बड़ी सी बुक है यार, रखी हुई तो होगी यहाँ पे कहीं ना कहीं। तो ऑथेंटिक बुक मैंने एक जो देखी है, R C Tiwari, sorry doctor Khullar and R C Tiwari, तो इन दोनों बुकों के अंदर आपका 1874 जो है इसको मेंशन करा हुआ है। और इन्होंने कहा है कि भाई आपका फर्स्ट अगर पहला अगर माइनिंग देखने को मिलेगा आपका तो ये 1774 के अंदर देखने को मिलता है आपका। ओके नेक्स्ट पश्चिम बंगाल के अंदर ये एंथ्रासाइट, लिग्नाइट, बिटुमिन्स और पीट की बात हो गई, ये कार्बन के आधार पे ये चार आपको ध्यान रखने हैं। उसके बाद गोंडवाना और टर्शी क्रम ये ध्यान रखना है। गोंडवाना में आपका 98% कोयला देखने को मिलता है। अब बात करते हैं कि भारत में कहां-कहां कोयला है, कौन-कौन सी जगह आपको कोयला देखने को मिलेगा। सबसे पहले आप आ जाओ कहां पे, नदी घाटी के बाद में, अ, तरीके से बाद में बताऊंगा, पहले आ जाओ आप कहां पे, वेस्ट बंगाल के अंदर। तो वेस्ट बंगाल में आपको ध्यान रखना है कि रानीगंज क्षेत्र भारत का सबसे पुराना कोयला उत्पादक क्षेत्र। अगर पूछे कि भारत का सबसे पुराना, सर स्पेशल क्लास क्यों बंद कर दिया आपने Unacademy पर, यशोदा जी स्पेशल क्लास जो है आपको 14, अ, या 15 से 14 या 15 तारीख से डेली मिलेंगी, दो क्लास मिलेंगी, ठीक है। 14 या 15 तारीख से आपको डेली की दो क्लास मिलेंगी, मैं डेली क्लास लूंगा। ओके ओके, पंद्रह तारीख से आपका रीट और SI, रीट और SI इस पे फोकस करूंगा क्योंकि ये रीट SI पटवार यही एग्जाम आपके सामने, तो इन्हीं पे फोकस करेंगे ज्योग्राफी में हम पंद्रह तारीख से। मैं डेली मिलूंगा यार, चार पाँच छः घंटे मिलूंगा, यहाँ भी मिल जाऊंगा, स्पेशल क्लास में भी मिल जाऊंगा। ओके चलो जी, तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है क्या रानीगंज, तो रानीगंज आप कहाँ बोल सकते हो कि सर ये वेस्ट बंगाल के अंदर देखने को मिलता है मेरे को, कोयला उत्पादक क्षेत्र देखने को मिलेगा, भारत का सबसे पुराना कोयला उत्पादक क्षेत्र देखने को मिलता है। फिर आ जाओ आप झारखंड के अंदर, तो झारखंड के अंदर दोस्त आपको याद रखना है क्या, जैसे झारखंड और जैसे झरिया, जैसे झारखंड और जैसे झरिया, ठीक। तो जो झरिया माइन है ना, ये क्वेश्चन इतनी बार पूछा गया है, बहुत से एग्जाम में पूछा गया है कि झरिया किसके लिए प्रसिद्ध है, तो झरिया झारखंड में है, कोयला उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पे झारखंड क्षेत्र के अंदर यहाँ पे काफी रिजर्व कोयला देखने को मिलता है, या मैं बोल सकता हूं काफी ज्यादा यहाँ पे आपका कोयला देखने को मिलेगा। सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र देखने को मिलता है, कोल माइन एरिया देखने को मिलता है। उसके अलावा आप देखोगे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा झारखंड के अंदर ही यहाँ पे बोकारो, यहीं पे आपको बोकारो के पास में नेक्स्ट जो है वो देखने को मिलेगा कौन सा, धनबाद हो गया, करणपुर हो गया और डाल्टनगंज हो गया। धनबाद हो गया यहाँ पे आपका, करणपुर हो गया और डाल्टनगंज। अब नाम कौन कौन से याद रखने हैं, झरिया, बोकारो और डाल्टनगंज, ये तीन नाम याद रखने हैं आपको झारखंड के अंदर, झरिया, बोकारो और डाल्टनगंज। पश्चिम बंगाल में क्या बताया, रानीगंज, ठीक है। पश्चिम बंगाल में क्या बताया मैंने, रानीगंज। झारखंड में झरिया, बोकारो और डाल्टनगंज, ये तीन क्षेत्र याद रखने हैं। झरिया मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में आप आ जाओ कहां पे, छत्तीसगढ़ के अंदर आ जाओ, और छत्तीसगढ़ के अंदर आप कोल माइन की बात करते हैं तो यहां पे आपको देखने को मिलेगा क्या, कोरबा, ठीक। कोरबा और सोनहट क्षेत्र जो है ये देखने को मिलते हैं। कोरबा कई बार पूछा गया है कि कोरबा कहाँ है, मैं बोलूंगा छत्तीसगढ़ के अंदर। सोनहट कहाँ पे है, तो मैं बोलूंगा सोनहट भी जो देखने को मिलता है ये भी मेरे को छत्तीसगढ़ के अंदर कोयला उत्पादक क्षेत्र देखने को मिलता है। ओके, ये यहां तक के तीन जो स्टेट हैं ये आपको ध्यान रखने हैं, वेस्ट बंगाल, झारखंड और छत्तीसगढ़, ये माइन एरिया हो गया। उसके बाद में आप आ जाओ, अभी उड़ीसा की भी बात करेंगे। उड़ीसा के अंदर आपको एक देखने को मिलता है जिसका नाम क्या है, तालेचर। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये फर्स्ट ग्रेड के अंदर RPSC ने पूछा है कि तालेचर कोल माइन जो है वो कहां पे देखने को मिलती है, तो मैं बोलूंगा आपका उड़ीसा के अंदर देखने को मिलेगी। ओके, अब देखो इसको जो है ना थोड़ा सा दूसरे तरीके से देखते हैं एक बार। आप यहां पे आओगे ऊपर की तरफ, इस एरिया में, झारखंड में और वेस्ट बंगाल में, यहां कोई नदी दिखाई देती है आपको? पश्चिम बंगाल का शोक कहा जाता है किसी नदी को? दामोदर नदी को कहा जाता है क्या? पश्चिम बंगाल का शोक जो है दामोदर नदी को कहते हो कि नहीं कहते हो आप? मैं बोलूंगा हाँ सर, पश्चिम बंगाल का शोक जो है वो दामोदर नदी कहलाया जाएगा। तो दामोदर नदी घाटी के कोल क्षेत्र जो है ना, इस तरीके से भी प्रेजेंटली आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दामोदर नदी घाटी मैंने देखना शुरू करा, पश्चिमी घाट के अंदर, ये आपका यहाँ पे आपका पश्चिम बंगाल और झारखंड में देखने को मिलती है। और यहां पे आप देखोगे इस क्षेत्र के अंदर आपको देखने को मिलेगा एक तो झरिया और एक देखने को मिलेगा आपको रानीगंज। अगर पूछ ले झरिया कोयला क्षेत्र जो है ये कौन सी नदी घाटी में है, तो बोल देना सर दामोदर नदी घाटी के अंदर है। कौन से राज्य में है, बोल देना झारखंड के अंदर है। रानीगंज जो है ये किसके अंदर है, मैं बोलूंगा दामोदर नदी घाटी के अंदर है। कहां पे है, वेस्ट बंगाल में है। ये झरिया और रानीगंज दोनों याद रहेंगे। झरिया बहुत पूछा जाता है, बेसिक क्वेश्चन है ज्योग्राफी का। झरिया और आपका रानीगंज जो है ये दोनों आपके बेसिक क्वेश्चन है ज्योग्राफी के आपके। ओके सर, नेक्स्ट आगे देखना शुरू करते हैं। ब्लैक रिवर पॉल्यूटेड रिवर है यार, इस एरिया के अंदर ब्लैक रिवर भी बोल सकते हो, पॉल्यूटेड रिवर भी बोल सकते हो, इसको पश्चिम बंगाल का शोक भी बोल सकते हो। और भारत की एकमात्र ऐसी नदी जो पूर्व की तरफ बहने वाली भ्रंश घाटी में बहती है, ठीक। यहाँ पे मालदा गैप देखने को मिलता है ना, ये उस, उस एरिया के अंदर बह रही है, पूर्व की तरफ बहने वाली एकमात्र नदी जो कि फॉल्ट वैली में बह-, बहती है। वरना लोग तो नर्मदा और ताप्ती का ही ध्यान रखते हैं कि ये दो नदी भ्रंश घाटी में बहती हैं। दामोदर नदी भी एक भ्रंश घाटी में बहने वाली नदी है और पूर्व की तरफ भ्रंश के अंदर बहती है। ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है इसके बारे में। ओके नेक्स्ट सर आगे देखना शुरू करते हैं। दामोदर नदी के बाद में आप यहाँ उड़ीसा के अंदर आ जाइए, यहाँ पे देखने को मिलेगी कौन सी आपको महानदी, और महानदी घाटी के अंदर यहाँ पे देखने को मिलता है कि आपका तालेचर। उड़ीसा के अंदर महानदी में आया तो यहां देखने को मिलेगा कि आपका तालेचर कोयला उत्पादक क्षेत्र। ये तीन चीज, तीन नाम क्लियर हैं। अगर आपसे पूछे कि जरा ये बताओ रानीगंज कहां मिलेगा, वेस्ट बंगाल में, कौन सी नदी घाटी में, दामोदर में। पूछे झरिया कहां मिलेगा, झारखंड के अंदर देखने को मिलेगा आपका। डाल्टनगंज कहां देखने को मिलेगा, झारखंड में देखने को मिलेगा आपका, ठीक। कोरबा जो है वो कहां देखने को मिलेगा, छत्तीसगढ़ के अंदर देखने को मिलेगा। बोकारो जो है वो कहां देखने को मिलेगा, झारखंड के अंदर देखने को मिलेगा। तालेचर बहुत इंपॉर्टेंट है, तालेचर पूछा हुआ है rajasthan के अंदर फर्स्ट ग्रेड में इससे पहले rpsc ने, और तालेचर के बारे में पूछा गया तालेचर कोयला उत्पादक क्षेत्र rajasthan के कौन से राज्य में है, भारत के कौन से राज्य में है, rajasthan के नहीं यार, rajasthan का भूगोल पढ़ा रहा हूं इन दिनों, तो ध्यान रखना भारत के कौन से राज्य में है, तो भारत के अंदर आप बोलोगे उड़ीसा के अंदर कौन सी नदी घाटी में है, तो ध्यान रखना महानदी के अंदर। सर ये नदी घाटी में इसलिए बता रहा हूं, क्यों बता रहा हूं कि प्रेजेंटली मैंने जो पेपर आपके ऑब्जर्व करे हैं, अपने rpsc के जितने भी पेपर ऑब्जर्व करे हैं, तो इनके अंदर सिमिलरिटी देखने को मिली है। क्या सिमिलरिटी देखने को मिली है? यूपी स्टेट पीसीएस के अंदर जो ज्योग्राफी के अदर क्वेश्चंस आए हैं ना, वो कुछ क्वेश्चंस अपने rajasthan के अंदर rpsc में रिपीट हुए हैं इन दिनों। ओके, अदरवाइज rpsc में पहले रिपीट नहीं होते थे अदर स्टेट के क्वेश्चन, अपने अलग ही टाइप के क्वेश्चन आते थे, बट कुछ क्वेश्चंस इन दिनों आपके रिपीट हो रहे हैं। तो, अ, यूपी के मैंने पेपर ऑब्जर्व करे तो वहां पे कोल उत्पादक के अंदर एक क्वेश्चन आया हुआ है, वो नदी घाटी से मैच करवा के पूछा था उसने। तो इसमें हार्ड से हार्ड क्वेश्चन बन सकता है, वो ये बन सकता है, आसान से आसान कि कौन से राज्य में कौन सी खान है, ये दो टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे बनेंगे आपके कोयले के, इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनेंगे। ओके सर, नेक्स्ट सर आगे देखना शुरू करते हैं अपन। झारखंड का हो गया, झरिया हो गया, बोकारो हो गया, यहाँ पे धनबाद हो गया आपका, ठीक है सर। फिर उड़ीसा के अंदर तालेचर हो गया आपका। तालेचर के बाद में एक और याद रख लेना मेरे कहने पे, उसका नाम है क्या, हिमगिरी। हिमगिरी, तालेचर और हिमगिरी जो है ये दो क्षेत्र देखने को मिलते हैं उड़ीसा के अंदर। फिर आओ आप यहाँ पे कहाँ पे, नीचे की तरफ तेलंगाना में आ जाओ। देखो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी एक नदी गोदावरी नदी, और एक देखने को मिलेगी आपको कौन सी, कृष्णा नदी। ठीक, कृष्णा नदी और गोदावरी नदी, दो नदी देखने को मिलती हैं आपको। तो जैसे ही मैं यहाँ नीचे की तरफ आता हूं आपका, तो नीचे आपको गोदावरी नदी जो देखने को मिलती है तेलंगाना के अंदर, यहाँ पे एक क्षेत्र देखने को मिलेगा कोल उत्पादक गोदावरी नदी घाटी में, जिसका नाम क्या है आपका, संगरैनी या सिंगरैनी। संगरैनी या सिंगरैनी। संगरैनी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछता है संगरैनी कोयला उत्पादक क्षेत्र कहाँ पे है। मैं बोलूंगा ये देखने को मिलता है मेरे को तेलंगाना में। कौन सी नदी घाटी के अंदर, मैं बोलूंगा कि सर ये देखेगा आपका गोदावरी के अंदर। ठीक, केजी बेसिन देखने को मिलता है कृष्णा और गोदावरी, तो आप बोल सकते हो कि सर गोदावरी नदी के अंदर ही आपका क्षेत्र देखने को मिलेगा। उसके बाद में आप थोड़ा सा ऊपर आ जाओ, सर तालेचर और तालेचर अलग है क्या? तालेचर और तलेचर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक, एक ही बात है। तालेचर बोल दो तलेचर बोल दो, बात एक ही है। तालेचर बोल दो तलेचर बोल दो, बात एक ही है आपकी। ओके सर, संगरैनी की बात क्लियर हो गई। अब उसके बाद में थोड़ा सा और ऊपर आ जाओ आप, यहां पे देखने को मिलता है आपको मध्य प्रदेश, और मध्य प्रदेश के अंदर देखने को मिलती है सोन नदी, गंगा की एक सहायक नदी है सोन नदी। सोन नदी घाटी के अंदर आपको देखने को मिलेगा क्या, सिंगरौली। यहां पे देखने को मिलेगा क्या, सिंगरौली। इसमें बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं कि सिंगरौली कहां पे है, सर मध्य प्रदेश के अंदर है सोन नदी घाटी के अंदर। संगरैनी कहां पे है, संगरैनी तेलंगाना के अंदर देखने को मिलेगी आपकी गोदावरी नदी घाटी के अंदर। तालेचर कहां पे है और हिमगिरी कहां पे है, तो मैं बोलूंगा कि सर तालेचर और हिमगिरी जो देखने को मिलता है वो उड़ीसा के अंदर देखने को मिलता है, महानदी घाटी के अंदर। उसके बाद में एक आपसे पूछ लिया जाता है कौन सा, रानीगंज और झरिया और बोकारो, तो आप बोलोगे कि ये देखने को मिलते हैं दामोदर नदी घाटी के अंदर। रानीगंज की अगर मैं बात करता हूं तो ये देखने को मिलेगा वेस्ट बंगाल के अंदर। झरिया की बात करता हूं और मैं आपकी बोकारो की बात करता हूं तो ये झारखंड के अंदर। कोरबा की अगर बात करता हूं तो ये छत्तीसगढ़ के अंदर। तालेचर की बात करता हूं तो उड़ीसा के अंदर। हिमगिरी की बात करता हूं तो उड़ीसा के अंदर। सिंगरैनी जो है ये आपकी देखने को मिलेगी तेलंगाना में। सिंगरौली जो है ये देखने को मिलेगी आपको मध्य प्रदेश में। यहां तक की कहानी क्लियर, यहां तक की कहानी क्लियर, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है, बताओ जरा फटाफट बताओ, यहां तक क्लियर है क्या? तांबा के लिए तलोजा, अरे वो महाराष्ट्र, अरे तलोजा और वो मलाजखंड जो है, मलाजखंड मध्य प्रदेश में, तलोजा महाराष्ट्र में, यार तांबे को क्यों लेके आ रहे हो सर भंवर जी यहाँ पे? तांबे को क्यों लेके आ रहे हो? तांबे का कोई संबंध ही नहीं है दोस्त, यहाँ पे कोई रिश्तेदारी ही नहीं है तांबे की, तांबे को क्यों लेके आ रहे हो आप, है ना। अब आगे देखना शुरू करते हैं, एक आपका पश्चिम बंगाल हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, ठीक है सर, आपका उड़ीसा हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया। आंध्र प्रदेश का आपका कट्टापल्ली संग्रहणी, एक कट्टापल्ली भी देखने को मिलता है, ठीक, संग्रहणी देखने को मिलता है। इसको छोड़ो, एक नाम और बताता हूं जो प्रेजेंटली एग्जाम में पूछा जाता है, आ, नाकमचिक, नाकमचिक, और यहाँ पे देखने को मिलेगा, मिलेगा ये आपका नामफुक, नामफुक, ठीक है सर, इसका नाम होगा आपका नाकमचिक नामफुक, ठीक, नाकमचिक नामफुक, ये देखने को मिलेगा आपको अरुणाचल प्रदेश के अंदर। इसको आप लिख लो, लिखना चाहते हो तो। आ, यहाँ पे आप आओगे अरुणाचल प्रदेश में, ये पूछा हुआ क्वेश्चन है यार, नाकमचिक, नाकमचिक नामफुक, नाकमचिक नामफुक। तो नाकमचिक नामफुक जो है ये कहाँ पाया जा रहा है, ध्यान रखना ये अरुणाचल प्रदेश में है। किसके लिए जाना जाता है, ध्यान रखना ये कोयले के लिए है, ठीक। ये एक ऐसा नाम है जिसके बारे में ये यूपीएससी के अंदर पूछा गया था, नाकमचिक नामफुक कोयला क्षेत्र कहाँ पाया जाता है, तो नाकमचिक नामफुक कोयला क्षेत्र जो है ये मेरे को देखने को मिलता है कहाँ पे आपका, आंध्र अरुणाचल प्रदेश के अंदर आपका, ठीक। आ, हाँ उन्हीं में कंफ्यूज है, किस में कंफ्यूजन है बताओ मेरे को, किस में कंफ्यूजन है सर? ब्लैक मैप पे, ब्लैंक मैप पर, चलो ठीक है। जे एंड के के अंदर तो यार बहुत कम, जम्मू वाला जो क्षेत्र है ना यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि इंपॉर्टेंट आपका इतना है नहीं, यहाँ पे जम्मू क्षेत्र के अंदर देखने को मिलता है कोयला। चलो ठीक है, इसको ब्लैंक पे लेते हैं, दोबारा इसको रिकॉल करते हैं। तो आओ चलो, मतलब वही है, तुम्हें शाम पट पे ही समझने में आएगा है। आ जाओ सर। सर जी ये दिखा इंडिया, क्या बात कर रहा हूं मैं कोयले की। सबसे पहले कोयला किस क्रम की चट्टान में पाया जाता है? मैं बोलूंगा कि सर गोंडवाना क्रम की चट्टानों में सर्वाधिक पाया जाता है, ठीक है सर। अब मुझसे ये क्वेश्चन पूछेगा दूसरा क्वेश्चन कि भारत में सर्वाधिक उत्पादन कौन करता है? मैं बोलूंगा भाई साहब सबसे ज्यादा उत्पादन करता है छत्तीसगढ़। मुझसे पूछेगा छत्तीसगढ़ में कहां करोगे? मैं बोलूंगा कि सर छत्तीसगढ़ के अंदर देखने को मिलता है मेरे को कोरबा क्षेत्र, यहाँ पे कोयले का उत्पादन करेंगे, ठीक। अब छत्तीसगढ़ के अंदर जो आपको आयरन एंड स्टील कंपनी दिखाई देती है भिलाई, तो भिलाई को कोयला कहां से प्रदान करोगे आप? कोरबा से करोगे, ठीक है सर। उसके बाद में आप आओ, यहां पे देखने को मिलता है कि आपको झारखंड, तो जैसे झारखंड, झारखंड में दिखाई दिया मेरे को क्या आपका झरिया दिखाई दे रहा है। झारखंड में क्या दिखाई दे रहा है? एक झरिया, ठीक। झारखंड पे आपकी एक गैंग ऑफ वासीपुर मूवी बनी हुई थी, बार बार नाम आता है वहां पे बोकारो का, ठीक है। तो बोकारो भी आपको यहाँ पे रखना है। और उस मूवी के अंदर बार बार नाम आता है किसका? धनबाद का, तो धनबाद भी आपको याद रखना है, ठीक। उसके बाद में आप आओ वेस्ट बंगाल, तो वेस्ट बंगाल के अंदर देखने को मिलेगा कि आपको रानीगंज देखने को मिलेगा।
और ये जो झारखंड वाला और ये जो वेस्ट बंगाल वाला जो एरिया है ये दामोदर नदी घाटी के अंदर है। उसके बाद में आप आ जाओ उड़ीसा के अंदर, तो उड़ीसा के अंदर आपको देखने को मिलेगा कौन सा, तालेचर देखने को मिलेगा। और तालेचर जो है ये नदी की बात करूं तो महानदी घाटी के अंदर देखने को मिलता है आपका। ठीक है सर, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। फिर उसके बाद में आप नीचे आ जाओ, आपको देखने को मिलेगा कौन सा, मेरे को देखने को मिल रहा है तेलंगाना। यहाँ पे नदी आएगी कौन सी, गोदावरी नदी आएगी। तो तेलंगाना के अंदर गोदावरी नदी घाटी में एक क्षेत्र देखने को मिलता है जिसका नाम है श्रृंगरैनी, या इसको बोल सकते हो आप सिंगरैनी, श्रृंगरैनी बोल दो या इसको बोल दो आप सिंगरैनी। ठीक है, फिर उसके बाद में आप मध्य प्रदेश में आओ तो यहाँ पे देखने को मिलता है सोन नदी घाटी, और सोन घाटी के अंदर देखने को मिलता है आपको क्या, सिंगरौली। क्या देखने को मिलेगा आपको, सिंगरौली। ठीक है, उसके बाद में बस इतना सा ध्यान रखना है, अरुणाचल प्रदेश का ध्यान रखना है आपको, नामचिक नामफुक जो है ये अरुणाचल प्रदेश का कोल उत्पादक क्षेत्र है। ठीक, यहां तक तो बताओ अब कोई दिक्कत नहीं है ना, बताओ सर भगवान, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है ना, हो गए क्या ये नाम याद, यहां तक के नाम याद हो गए ना? ठीक, यही पूछे जाते हैं इसके अंदर कोयले के अंदर क्वेश्चन। उसके बाद में आपसे कुछ चीजें और पूछी जाएंगी, पूछी क्या जाएगी, जैसे कि भारत के अंदर लिग्नाइट कोयले का उत्पादन कहाँ होता है, तो लिग्नाइट कोयले का उत्पादन तमिलनाडु के अंदर होगा। और तमिलनाडु का ध्यान रखना नवेली क्षेत्र, ये पूछ लिया जाता है कि नवेली क्षेत्र कहाँ पे पाया जाएगा, मैं बोलूंगा तमिलनाडु में पाया जाएगा। नवेली में कौन से कोयले का उत्पादन होगा, मैं बोलूंगा लिग्नाइट का होगा। भारत में सर्वाधिक उत्पादन कौन से कोयले का होता है, मैं बोलता हूं सर बिटुमिन्स जो है इसका प्रोडक्शन हम अच्छा खासा कर रहे हैं, बिटुमिन्स देखने को मिल जाएगा आपको। तो ये छोटा नागपुर का प्लेटू वाला हिस्सा है, यहाँ पे आपको आयरन ओर भी मिला है और यहाँ पे आपको कोल भी मिला है, और इसलिए आपका लौह इस्पात उद्योग जो है विकसित हो रहे हैं। इसलिए मैं क्या कह सकता कह सकता हूं इसको आ, खनिज का हृदय स्थल या औद्योगिक हृदय स्थल बोल सकते हैं इसको, औद्योगिक रूप से विकसित क्षेत्र बोल सकते हैं। और यहाँ पे विकास होगा आपका लौह इस्पात उद्योग का, ठीक है। और इसलिए इसको कहा जाता है रूर ऑफ इंडिया। रूर जो है जर्मन का औद्योगिक क्षेत्र है और ये जो झारखंड वाला जो क्षेत्र है ये भारत का औद्योगिक क्षेत्र होगा, इसलिए मैं इसको कह दूंगा कि आपका रूर ऑफ इंडिया कह दूंगा। ओके जी, यहां तक की कहानी क्लियर। अब देखो एक बार वाचन कर लेते हैं, इसमें देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं क्या क्या क्षेत्र अपने को देखने को मिलता है, क्या कुछ छूटा तो नहीं है इसके अंदर। आ, रानीगंज की बात हो गई, ये बात हो गई, ठीक है। नेक्स्ट इसके अंदर देखना शुरू करता हूं रानीगंज। तो रानीगंज आपको पश्चिम बंगाल में दामोदर नदी घाटी के अंदर, झरिया झारखंड में आपका बड़ा उत्पादक क्षेत्र हुआ करता था पर नहीं है, झारखंड में प्रोडक्शन अच्छा खासा करता है। झारखंड का सबसे बड़ा क्षेत्र है झरिया, और झरिया सबसे फेमस क्षेत्र भी है आपका, ठीक। उसके अलावा गिरहिड़ का ध्यान रखना, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी झारखंड में देखने को मिलेगा। और बोकारो, झरिया, गिरहिड़, बोकारो, ये झारखंड के अंदर। करणपुरा एक बार आप छोड़ दो, झारखंड का है। सोन नदी घाटी के अंदर आप देखोगे तो सिंगरौली जो है ये, उड़ीसा के अंदर आप देखना शुरू करते हो तो उड़ीसा के अंदर आपको देखने को मिलता है तालेचर, ठीक, महानदी घाटी के अंदर। कोरबा जो है ये छत्तीसगढ़ का देखने को मिलेगा। तमिलनाडु के अंदर नवेली जो क्षेत्र है ये सबसे बड़ा उत्पादक क्षेत्र है जो कि आपका लिग्नाइट कोयले का उत्पादन करता है। दामोदर नदी घाटी के अंदर ध्यान रखना, एक तो झरिया आएगा, सोन नदी घाटी के अंदर आपका मध्य यू आपका एमपी का सिंगरौली आएगा, सोहागपुर आएगा, सोहागपुर भी पूछा हुआ क्वेश्चन है। और महानदी घाटी के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कौन सा, तालेचर देखने को मिलता है, सुंदरगढ़ देखने को मिलता है, छत्तीसगढ़ का कोरबा देखने को मिलता है। अक्सर पूछ लेता है छत्तीसगढ़ का कोरबा कौन सी नदी के अंदर देखने को मिलता है, तो वो मेरे को देखने को मिलेगा कहाँ पे आपका, महानदी घाटी के अंदर। गोदावरी की बात कर लूं तो इसमें तेलंगाना और तेलंगाना का आपका कातापल्ली और सिंगरैनी, आपका सिंगरौनी, सिंगरैनी, संगरैनी बोल दो या सिंगरैनी बोल दो, कोई भी बात बोल दो, एक ही बात है, ठीक। ये पांच सात नाम याद करने हैं। ये सात नाम याद करते ही आपका कोयले का जो क्वेश्चन है वो नहीं छूटने वाला है, वो क्वेश्चन जो है आपका पूरा हो जाएगा दोस्त, ठीक। आ, दूसरा, इसके कोल के कुछ कुछ मैप ऐसे हैं कि मैं आपको यहाँ पे शेयर भी नहीं कर सकता हूँ और मैं यहाँ पे भेज भी नहीं सकता हूँ, तो वो मैं आपको मैप सेंड कर दूंगा कोल माइन के, ठीक है। जो ग्रुप बना रखा है मैं वहाँ पे आपको सेंड कर दूंगा वो, तो वहाँ से आप उनको पिक कर लेना, देख लेना, थोड़ी सी चीज़ें आपकी और क्लियर हो जाएंगी, क्लास के बाद में कर दूंगा, ओके। तीसरी बात कि सर आप तैयारी कर रहे हो rajasthan के किसी भी एग्जाम की प्रेजेंटली, या मैं बोल सकता हूँ आप तैयारी कर रहे हो फर्स्ट ग्रेड की, या rajasthan के अंदर जितने भी एग्जाम आ रहे हैं, तो उनकी आप क्लास ज्वाइन कर सकते हो कहाँ पे, Unacademy पर। अब देखो यहाँ पे क्लासेज होंगी आपकी लाइव। लाइव क्लास के बाद में अब ऐसा नहीं है कि इसका बेनिफिट क्या है, आप एजुकेटर से डायरेक्टली बात कर सकते हो। मैं कह रहा हूँ डायरेक्टली बात कर सकते हो। प्रेजेंटली Unacademy पर हम इस तरीके के भी फीचर लेके आए हैं कि आप मैसेज तो कर ही सकते हो, उसके अलावा कम्युनिकेट यानी कि बात कर सकते हो हमसे कि सर मेरा ये डाउट था और मैं बात करना चाहता हूं या बात करना चाहती हूं या ये चीज़ समझने में नहीं आया है। जिस तरीके से आप ऑफलाइन क्लास के अंदर क्लास में खड़े होके अपने टीचर से क्वेश्चन क्रॉस क्वेश्चन कर सकते हैं, तो यहाँ पे भी आप क्रॉस क्वेश्चन कर सकते हैं Unacademy पर, ठीक। आ, सर ग्रुप में होने की कोई जरूरत नहीं है यार, ग्रुप मैंने कोई बना भी नहीं रखे हैं सर। उसके अलावा आप रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन जो है, यानी कि हर तीन क्लास के बाद हम डाउट क्लियर करते हैं, वो भी आप ले सकते हैं। आपको यहाँ पे कंप्लीट कोर्स करवाए जाएंगे, लाइव टेस्ट सीरीज देखने को मिलेगी, ऑनलाइन ऑफलाइन इंस्टीट्यूट्स के टॉप एजुकेटर देखने को मिलेंगे, पीडीएफ मटेरियल हम आपको अवेलेबल करवाएंगे जो आप डाउनलोड कर सकते हो, कंप्लीट सिलेबस कवर करवाएंगे। अगर आप RAS की तैयारी कर रहे हो तो यहाँ पे हम आंसर राइटिंग भी आप लोगों को करवाएंगे। आपको एजुकेटर पर्सनली गाइड भी करेंगे और कंप्लीट एग्जाम प्रिपरेशन आप अपने घर बैठे कर सकते हैं, ठीक है। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, और वो भी नाम मात्र की फीस में। फीस कितनी है, टेस्ट सीरीज वगैरह या किसी भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो फीस देखने को मिलेगी साल प्लस दो महीने की तिरसठ सौ रुपये और दो साल प्लस तीन महीने की सात हजार पाँच सौ साठ रुपये। टेन परसेंट का ऑफ मिलेगा इस फीस पे, जैसे सात हजार या आठ हजार चार सौ है तो ऑफ के लिए आप कोड यूज कर सकते हैं TTLIVE, या नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक मिलेगा, डायरेक्टली उसमें जाके भी आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं Unacademy को। ओके, तो अब यहाँ पे कोर्स हमारे कौन-कौन से आ रहे हैं। एक तो हमारा पूरा आपका प्लस टेस्ट सीरीज आ रही है, और प्लस टेस्ट सीरीज जो है ये आपका एवरी सैटरडे होगी RAS के लिए, और एक टेस्ट सीरीज है हमारी SI के लिए जो है एवरी संडे सुबह दस बजे देखने को मिलेगी। यहाँ पे हम सब्जेक्ट वाइज टेस्ट ले रहे हैं, बैच कोर्स देखने को मिलेंगे। तो एक फिफ्टी डे का क्रैश कोर्स जो है हमारा SI के लिए शुरू हो रहा है, एक आपका रीट लेवल टू के लिए समापन कोर्स शुरू हो रहा है, एक आपका RAS prelims के लिए तेरह जुलाई से हमारा कंप्लीट कोर्स शुरू हो रहा है, और पैंतालीस दिन का जो कोर्स शुरू हो रहा है ये आपका SI के लिए फाइनल कोर्स है। उसके अलावा बारह महीने का आपको प्रीलिम्स और मेंस का कंप्लीट कोर्स देखने को मिलेगा, ये आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपको यहाँ पे बहुत सारे एजुकेटर मिलेंगे, खुली चॉइस मिलेगी, एक एक सब्जेक्ट को दो से तीन एजुकेटर पढ़ाते हैं, पर्सनली भी उनके कोर्स आते हैं, लाइक मेरे पर्सनली आपको कोर्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे RAS की तैयारी कर रहे हो, SI की, पटवार की या किसी भी एग्जाम की, तो आप Unacademy ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन करने का तरीका मैंने बता ही दिया है, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक पे जाना है, उसके बाद, अ, गेट Subscription पे जाना है और डिस्काउंट के लिए कोड यूज करना है TTLIVE। Combo Subscription भी आप ले सकते हो। उसके अलावा आप तैयारी कर रहे हो Unacademy RPSC, अ, ये जो चैनल है ये भी ज्वाइन कर सकते हो, और Unacademy rajasthan ये हमारा एक चैनल है ये भी ज्वाइन कर सकते हो, और एक Unacademy RPSC टेलीग्राम चैनल है ये भी आप ज्वाइन कर सकते हो। ओके, तो सर दूसरी बात जाते जाते एक बात और आपसे कि आप कभी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको चीज़ें शुरुआत के एक महीने समझने में नहीं आएंगी, दो महीने समझने में नहीं आएंगी, या आप कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे हो ना तो आपको एक महीने समझने में नहीं आएगा या पंद्रह दिन समझने में नहीं आएगा। उसके बाद में पंद्रह दिन के बाद में एक फेज ऐसा आएगा कि वो सारी की सारी चीजें आपको समझने में आने लगेंगी। पर गलती क्या करते हैं, मेरे को किसी ने कहा कि सर ज्योग्राफी पढ़नी है, वो बुक पढ़नी है, मैंने चार चैप्टर पढ़े, मेरा इंटरेस्ट क्रिएट नहीं हुआ, मैंने बुक बंद करके साइड में रख दी। चौथे दिन मैंने अपने हाथ खड़े कर दिए, मैं उसमें इंटरेस्ट ही क्रिएट नहीं कर रहा हूँ। तो जब तक आप अपना इंटरेस्ट क्रिएट नहीं करोगे, और इंटरेस्ट क्रिएट किस लिए करना है उसका एक सीधा सा तरीका है, आप पुराने क्वेश्चन पेपर देखिए और जैसे ही क्वेश्चन पेपर देख के टॉपिक को पढ़ेंगे और उसके बाद में दोबारा पेपर को लगाएंगे, मैं खुद कह रहा हूं आपका कॉन्फिडेंस जो है वो बूस्ट होगा, या आपको खुद पे कॉन्फिडेंस जो है वो आने लगेगा, और आप एक महीने, तीन महीने, चार महीने की लगातार तैयारी के बाद बोल सकते हैं कि हाँ ये एग्जाम मैं क्रैक कर सकता हूं या ये एग्जाम मैं क्रैक कर सकती हूं। तो जरूरत है आपका कि आप लगातार जो है वो तैयारी करते रहें और भागे ना किसी भी सब्जेक्ट से। जो चीज़ समझने में नहीं आ रहा है वहां से भागने की जरूरत नहीं है, वहां पे टाइम देने की जरूरत है आपको। ओके सर, एक बार TTLIVE कूपन कोड भरो दोस्तों, ठीक है सर। आज आ, मैं कर दूंगा, मैं वर्ल्ड ज्योग्राफी की पूरी कर दूंगा मैं। सर रॉ मटेरियल की वजह से major industrial region iron and coal, uh, region, uh, नजदीक डेवलप हुए हैं। यस यस बिल्कुल कायना, बिल्कुल। अभ्यारण्य मैं करवा दूंगा, अभ्यारण्य मैं करवा दूंगा rajasthan के और इंडिया के। देखो सर आप एक चीज देखो, आ, मैं इसको जाते जाते थोड़ा सा और मैं इसको, आ, क्लियर कर, कर दूं आपका। आप यहाँ पे आएंगे इंडिया के अंदर, जो एरिया देखने को मिल रहा है ना आपको, कौन सा एरिया, मैं जैसे देखना शुरू करता हूं, यहाँ पे मैं आया तो मेरे को एरिया देखने को मिल रहा है कौन सा, ये वाला एरिया, ये छोटा नागपुर के पठार वाला एरिया। इस छोटा नागपुर के पठार एरिया में यहां पे मिल रहा है आपको क्या, कच्चा लोहा, ठीक, आयरन ओर मिल रहा है, लौह अयस्क मिल रहा है, और यहीं आपको मिल रहा है कि आपका कोल मिल रहा है, या मैं बोल सकता हूं कोयला मिल रहा है। आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री जो होती है ना, लौह इस्पात उद्योग होता है, ये किसी भी देश का, मतलब किसी भी कंट्री का, इसको हम बैकबोन बोलते हैं, आधार बोलते हैं उद्योगों का। क्यों? क्योंकि अगर आप पे लोहा ही नहीं बन रहा है तो आप क्या उद्योग बनाओगे यार? आप लोहा नहीं बना पा रहे तो आप मशीन कैसे बनाओगे? कोई सी भी इंडस्ट्री ले लो, चाहे ऑटोमोबाइल ले लो, गाड़ी बनाने का उद्योग ले लो, चाहे लोकोमोटिव ले लो, रेलवे इंजन बना रहे हो, रेल के डब्बे बना रहे हो, कोच बना रहे हो आप, या उसके अलावा आप शिप बिल्डिंग कर रहे हो, आप जहाज बना रहे हो या आप पानी के जहाज बना रहे हो, तो लोहे की तो आपको जरूरत पड़ेगी पड़ेगी। कुछ भी नहीं कर रहे तो आप मशीन भी बना रहे हो ना, मशीनरी भी बना रहे हो, तो भी आपको लोहे की तो जरूरत पड़ेगी पड़ेगी। ऐसा नहीं है आपको लोहे की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो लोहा जो है वो आपको बनाना है, ठीक। इसलिए कहा जाता है किसी भी कंट्री की इसको backbone, iron and steel industry को। अब ये मैं कहां लगा सकता हूं सर? और जो है ना ये कच्चा है, इसके अंदर प्योरिटी नहीं है, ठीक है। और, और जहां मिल रहा है, मैं अब ऐसा नहीं मेरे दिमाग में आया कि भाई साहब एक काम करो, आप तो rajasthan के अंदर अपने खाली जमीन है पश्चिम rajasthan में, यहां लौह इस्पात उद्योग लगा लो, तो यहां पे लौह अयस्क तो हो ही नहीं रहा है, मैं यहां से एक तो ट्रांसपोर्ट करके लेके जाऊं लौह अयस्क, ठीक है, सौ मतलब मान लो मैं सौ किलो लोहा लेके जा रहा हूं और उसके अंदर जो फाइनल प्रोडक्शन जो हो रहा है वो आपका सत्तर किलो का हो रहा है, तो तीस किलो का तो ट्रांसपोर्टेशन चार्ज मैंने फोकट में लगा दिया यार, फ्री में ही लगा दिया मैंने, तीस किलो का ट्रांसपोर्टेशन मैं क्यों दूं? तो जहां पे लौह अयस्क मिलता है ना, ये उद्योग प्राय वहीं स्थापित करे जाते हैं, जो लौह अयस्क की खान होगी उसी के पास में, क्योंकि इसका ट्रांसपोर्टेशन चार्ज जो है ना वो ज्यादा बैठ जाता है। अब अगर वहां पे कोयला मिल रहा है तो सर सोने पे सुहागा है। क्यों? क्योंकि आप इसको क्या और को गलाओगे, इसको टेम्परेचर दोगे, तापमान दोगे, फिर गलाओगे, फिर इसको आप साफ करोगे, प्योरीफाई करोगे, फिर इसमें से लोहा अलग निकालोगे और जो इसके अंदर आप बोल सकते हो अशुद्धियां जो हैं, वेस्टेज जो हैं इसके, वो अलग निकालोगे, ठीक। तो कोयला जहां पे मिल रहा है, लोहा मिल रहा है, मैं यहीं क्यों ना कर लूं? मेरे को तो ट्रांसपोर्टेशन चार्ज ही नहीं देना है, मेरे को ना तो कहीं से कोयला लाना है ना कहीं से लोहा लाना है, यहीं मिल रहे हैं, यहीं से खोदूंगा कोयला, यहीं से निकालूंगा लोहा और यहीं स्थापित करूंगा। तो छोटा नागपुर के पठार में ये दोनों चीजें मिल रही हैं और वर्ल्ड में ये दोनों चीजें या तो अमेरिका के अंदर एक साथ मिलती हैं या पश्चिमी यूरोप में मिलती हैं, और पश्चिमी यूरोप के अंदर भी जर्मन में जो रूर क्षेत्र है ना वहां पे मिलती हैं।
और रूर जो क्षेत्र है वो लौह इस्पात उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, और इसीलिए झारखंड में छोटा नागपुर के पठार को कहा जाता है रूर ऑफ इंडिया। ठीक है, अब तो क्लियर है, इससे ज्यादा बेटर मैं नहीं बता सकता। ज्ञान, दामोदर नदी में महानदी घाटी में पानी की उपलब्धता भी हो जाती है। यस, हाँ ये भी है, दामोदर और आपका यहां से पानी भी मिल जाएगा इंडस्ट्री डेवलपमेंट के लिए, सारी चीजें मिल जाएंगी। तो वो चीजों को आप कोरिलेट करो, आपको याद रहेंगी। आप इन चीजों को पढ़ने के बाद है ना तुरंत दो तीन दिन में रिवाइज कर लिया करो। नो डाउट इतना मुश्किल नहीं है यार पेपर क्रैक करने, है ना, इतने मुश्किल नहीं है पेपर क्रैक करने। जब तक मैं बता रहा हूं, मैं एक गलत तरीके से पढ़ रहा था, मेरे पेपर क्रैक नहीं हो रहे थे। जब मैं एक सही वे पे आया कि हाँ मैं पेपर देख रहा हूँ, पेपर एनालिसिस कर रहा हूँ, उसके बाद मैं एक ही बुक से तीन चार बार पढ़ रहा हूँ, आप मानोगे नहीं यार, आ, खुद मेरा पेपर क्रैक हुआ है। पेपर हालांकि उससे पहले भी क्रैक करा हुआ था मेरा, जब क्रैक हुआ तो मतलब ताबड़तोड़ तरीके से, मतलब बोलते हैं ना धुआंधार तरीके से, मतलब बाहुबली टाइप का जो है वैसी एंट्री हुई थी उस पेपर के रिजल्ट के अंदर मेरी। ठीक, मतलब मेरे को खुद को विश्वास नहीं था उस दिन कि यार मेरी मतलब 99 परसेंटाइल बन जाएगी इस, मतलब मैं ऑल इंडिया रैंक मारूंगा इसके अंदर, मेरे को खुद को बिलीव नहीं था। ठीक, तो मतलब सब्जेक्ट के अंदर मेरे ज्योग्राफी में नियर अबाउट आपके 78 क्वेश्चन जो हैं वो सही थे उस पेपर के अंदर। तो आप तरीके से करेंगे तो सारी चीजें होंगी आपको, बस वही है, आप रेगुलरिटी रखिएगा। तो मैं भी आपको यहाँ डेली मिलता रहूंगा, और जितना भी आपके कोई भी प्रिपरेशन को लेके कोई भी क्वेश्चन है या एग्जाम को लेके कोई भी आपके दिमाग में सवाल है तो आप मुझसे पूछ सकते हो, यहाँ पे भी मैसेज कर सकते हो, और मैंने कहा है क्लास के नीचे भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, Unacademy पे मेरे को फॉलो कर सकते हो, वहां पे भी आप मेरे को मैसेज कर सकते हो। नो डाउट आपके मैसेज का मैं आंसर दूंगा। बाकी अगर आपको ये क्लास लगी है अच्छी तो लाइक तो करना ही है इसको, शेयर आप करोगे ये तो मेरे को पता ही था, पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, चैनल सब्सक्राइब और कर लेना। ठीक, तो डेली आपको मेरी मिलेंगी क्लासेस। अब थोड़ा कुछ दिन का मेरा एक ब्रेक है, पंद्रह तारीख से मैं कंटिन्यू करूंगा, पंद्रह तारीख से हम फिर मिलेंगे Unacademy platform पर ही, टाइम अपना यही रहेगा रात को दस बजे। ओके, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए thank you, good bye and have a nice day.